तो यहाँ पर हमने लिए हुए दो मीडियम साइज़ के चॉप्ड ओनियन, यानी कि प्याज, एक छोटी वाटी धनिया और सूखा जो हमारा नारियल आता है उसको हमने ग्रेट यानी कि कद्दूकस कर लिया है। हमारे पास कड़ी पत्ते भी है और थोड़े से लहसुन। अब हमें क्या करना है, जो हमारा कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल है उसे हमें फ्राई करना है, यानी कि रोस्ट करना है। और हमें तब तक रोस्ट करना है जब तक कि वो अच्छे से मतलब हमें उसे पूरा जलाना भी नहीं है और ना ही वाइट रखना है, उसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो नारियल है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हमें प्याज को भी अच्छे से रोस्ट कर लेना है जब तक कि वो गोल्डन कलर का नहीं हो जाता। तो प्याज को भी हम लोग अच्छे से रोस्ट करेंगे। और मैं आज बताना भूल गया कि हम लोग बना रहे हैं जो हमारी महाराष्ट्रियन एक रेसिपी है, जिसको कहते हैं रस्सा पातोड़िया। तो उसमें बेसिकली वड़ी, बेसन जो होता है उसकी वड़ियाँ होती है और बेसन का रस्सा होता है। आई मीन एक रस्सा होता है। तो हमारा यहाँ पे कांदा भी फ्राई हो चुका है। अब हम कड़ी पत्ता, लहसुन और जो आला यानी कि अदरक है उसको भी हम लोग रोस्ट कर लेंगे। तो वो कड़ी पत्ता, ये लहसुन और वो अदरक, तो इसे हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है, फ्राई कर लेना है। अब इस मिक्सचर को हम लोग अपने मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि पीस लेंगे। हाँ, इसमें थोड़ा पानी भी डालना है, थोड़ा पानी डालेंगे और अब हम लोग इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। तो ऐसे दिखना चाहिए होने के बाद, ग्राइंड होने के बाद आपको ऐसे ही दिखागा, दिखेगा। तो अभी हमें लेना है बेसन, एक छोटी वाटी का बेसन, और हमें इसे ट्रांसफ़र करना है एक बड़े बाउल में।
इसमें हम लोग पानी डालेंगे बाद में, पर उससे पहले उसमें हमें डालना है हे थोड़ा सा नमक। टेस्ट टेस्ट के लिए नमक डालना है। उसके बाद हमें डालना है हींग, यानी कि जो हमारा हींग आता है वो डालना है, तो वो हमने डाल लिया है। इसमें अब हल्दी डाली है, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। और अभी हम लोग इसे पानी डालेंगे। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल और कड़ी पत्ता के साथ और जीरा के साथ इसे हमारा जो बेसन का मिक्सचर है उसको हम लोग फ्राई कर रहे हैं। फ्राई नहीं, उसको गाढ़ा कर लेना है। और गाढ़ा होने के बाद उसको थोड़ा सा कूल कर ले। अब मैंने यहाँ पर एक स्टील की प्लेट ली है, उसको उल्टा रखा है और उसके ऊपर ग्रीसिंग करके हमारा जो चना दाल का मिक्सचर है उसे मैं इसके ऊपर नीड यानी कि थाप रहा हूँ। यानी कि उससे हम लोगों को फैला लेना है, क्योंकि इसके अभी हम लोगों को वड़िया काटने हैं। तो अब मैं फैलाने के लिए एक बेलन का इस्तेमाल करने वाला हूँ। तो बेलन से इसे हमें चपाती के तरह ही फैला लेना है प्लेट के ऊपर। अच्छे से फैला लीजिए ताकि एक जगह पर बहुत मोटा और एक जगह पर बहुत पतला ना हो। और अब इस पर हम लोग थोड़ी सी कटी धनिया डालेंगे और सूखा नारियल डालेंगे, कद्दूकस के हुआ सूखा नारियल, ताकि वो अच्छा दिखे। और अब इसमें डालेंगे हम लोग, मतलब डाल के तो हो चुका है, अब बस हमें इसे काटना है। उसको ऐसे स्क्वायर नहीं काटना है, इसको थोड़ा डायमंड शेप में काटना है। डायमंड मतलब मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये हमने काट के लिए है, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कि डायमंड मतलब थोड़ा सा ये देखो ऐसा शेप है। तो अभी हम लोग कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल लिया है, उसमें दो चम्मच जो हमारी लाल मिर्च पाउडर आती है वो, और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालनी है। ये बड़े चम्मच नहीं, टीस्पून थे, छोटे चम्मच। तो हमें ये डालने के बाद उसमें जो हमारा ग्राइंड किया हुआ जो हमारा पहले वाला मिक्सचर था ग्रीन कलर का, उसे डाल लेना है। और अब इसको डालने के बाद अच्छे से अच्छे से मिला लेना है।
तो इसका कलर कुछ ऐसा दिखना चाहिए, ब्राउन कलर जैसे। और अब हम लोग इसमें डालने वाले हैं पानी। इसको थोड़ा सा फ्राई होने देना है। अब इसमें हम लोग पानी डाल रहे हैं, डेढ़ ग्लास पानी डाल रहे हैं। डेढ़ यानी कि एक और आधा ग्लास पानी। तो ये हमारा जो ग्रेवी या फिर रस्सा है, वो तैयार हो चुका है। उसके ऊपर थोड़ी सी धनिया डाली है सर्विंग के लिए। और ये रहे हमारे रस्सा पाटवड्या रेडी है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching, bye.